Hello friends, welcome to all of you. Jeevan education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे BPCCHN के रिगार्डेड स्पेशल सेशन, जिसके अंदर हमने लास्टली दो पेपर देख लिए हैं। यानी पहला पेपर हमने देखा था, उसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में हमने डिस्कस किया था और वो वो क्वेश्चन जो क्वेश्चन मैं आपको बताया था, उम्मीद है आपको याद है और उम्मीद है आपको आते हैं, क्योंकि वो सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और अगर वो सारे क्वेश्चंस आपको आते हैं तो 100% वहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। उसके बाद सेकंड पेपर हमने देखा था, जिसके अंदर हमने न्यूट्रिशन के मोस्ट ऑफ दी जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो हमने देखे थे। आज के इस सेशन के अंदर हम थर्ड पेपर डिस्कस कर रहे हैं, जिसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं। बिल्कुल कंटिन्यूअसली इन क्वेश्चंस को अपन देखेंगे, समझेंगे और किस तरीके से आपको इनका क्वेश्चन का आंसर लेना है, कितने लैंग्वेज में कितने लेंदी आपको पेज कवर करते हुए इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो पूरा कंप्लीटली जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, लेकिन वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा, ताकि अपने सभी फ्रेंड्स तक ये पहुंच जाए और वो भी इन सेशन को देख सके। चलिए बढ़ते हैं और आज के सेशन के अंदर अपन डिस्कस कर रहे हैं थर्ड पेपर। याद रखें थर्ड पेपर, और मैंने आपसे कहा था कि इन पेपर को आप ज़रूर सोल्व करें, प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे आपकी क्या होगी, स्पीड भी बढ़ेगी, लिखने की तरीका भी आपका चेंज होगा। और मैंने आपसे कहा था कि पेपर को सोल्व करें और पीडीएफ बनाकर इमेज आप क्रिएट फोटो क्लिक करके पीडीएफ बनाकर आप मुझे सेंड कर सकते हैं। आपको मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया गया है, तो वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर सेंड कर सकते हैं। जो भी क्वेरी होगी आपके क्वेश्चन के आंसर देने में वो मैं आपको बताऊंगा, ताकि उसमें इंप्रूवमेंट हो और ताकि आप बहुत ही अच्छे मार्क्स से क्लियर हो सके। आई थिंक क्लियरली समझ में आता होगा जो मैं कहता हूँ आपको, और समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं, daily up to date practice करते हैं, डेली जो क्वेश्चन पेपर आपको दिया जा रहा है उसको आप प्रैक्टिस करते हैं, अब आपके ऊपर है कि प्रैक्टिस आप करते हैं कि नहीं करते। जो प्रैक्टिस करेगा उसका इंप्रूवमेंट होगा, ये मैं तो ये जानता हूँ, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिएगा इन क्वेश्चन को सोल्व करने की, जितना आपसे एफर्ट होता है कि हम यूनिवर्सिटी में इस तरीके से लिखूंगा, वैसे आप कोशिश कीजिएगा, जो भी क्यूरीज रहेगी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन के अंदर थर्ड सेशन अपन डिस्कस कर रहे हैं और कंसंट्रेशन के साथ समझने की कोशिश कीजिएगा। आंसर है, इनके क्वेश्चन के आंसर है वो ऑटोमेटिकली आपको समझ में आने लग जाएंगे जैसे जैसे सेशन कंप्लीट होते जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं। Certificate in community health officer, certificate in community health for nurses BPCCHN के रिगार्डेड हम देख रहे हैं। फंड।
फाउंडेशन ऑफ कम्युनिटी हेल्थ का ये पेपर है। इसके अंदर आपको मैंने बता दिया है कंडीशन क्या रहेगी। टोटल आठ क्वेश्चन आपको मिलेंगे। कितने क्वेश्चन मिलेंगे? टोटल आठ क्वेश्चन आपको मिलेंगे। हर पेपर में मैं बता रहा हूँ, कोशिश कीजिएगा समझने की। टोटल आठ क्वेश्चन आपको मिलेंगे। आठ में से आपको पाँच क्वेश्चन सोल्व करने हैं। आठ में से पाँच क्वेश्चन सोल्व करने हैं। आठ क्वेश्चन में से आपको छः क्वेश्चन तो लॉन्ग क्वेश्चन मिलेंगे और दो क्वेश्चन आपको शॉर्ट नोट बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे। छः क्वेश्चन और दो क्वेश्चन इस तरीके से मिलेंगे। उसके बाद शॉर्ट नोट्स और लॉन्ग क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट नोट्स दोनों को मिला के आपको टोटल आठ क्वेश्चन है। आठ क्वेश्चन में से आपको पाँच क्वेश्चन कंप्लीट करने पड़ेंगे। अब उसमें आपको कोई क्वेश्चन कंपलसरी भी दे सकते हैं, कोई क्वेश्चन कंपलसरी जरूरी भी नहीं है कंपलसरी भी दे, लेकिन कोशिश है, लेकिन यूनिवर्सिटी की आ, कोशिश यह है, यूनिवर्सिटी का पैटर्न ये है कि आपको एक क्वेश्चन वो कंपलसरी में देने की कोशिश करते हैं अगर उनसे होता है तो। बाकी काफ़ी बार यूनिवर्सिटी के अंदर सारे क्वेश्चन के अंदर इक्वल मार्क्स दिए गए हैं और बिल्कुल कहा गया है कि आप जो एट क्वेश्चन है उनमें से पांच क्वेश्चन कोई से भी अटेम्प्ट कर लो, ऐसा कोई वहाँ पर बॉन्ड नहीं रहता है, कोई कंपलसरी ऑप्शन नहीं रहता है। लेकिन फिर भी अगर आ जाता है तो एक क्वेश्चन आपको ऑप्शन में यहाँ पर कंपलसरी दिया जा सकता है, शॉर्ट नोट्स भी दिया जा सकता है या फर्स्ट क्वेश्चन भी आपको कंपलसरी में दिया जा सकता है। तो कोशिश करें, समझने की कोशिश करें, पेपर पैटर्न को समझने की कोशिश करें और as it is hundred hundred one percent यही पैटर्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। समझ में आ गया, आठ क्वेश्चन टोटल आपको एग्जाम में मिलेंगे। आठ में से पांच क्वेश्चन करने हैं, उनमें से एक एक क्वेश्चन आपको कंपलसरी में मिल सकता है, ठीक है, जरूरी नहीं है मिलेगा, लेकिन मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, ठीक है। तो पांच क्वेश्चन तो आपको करने हैं, छह क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, दो question short note based question होंगे। छह क्वेश्चन में और दो क्वेश्चन से यानी कि आठ क्वेश्चन में से आपको पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। आई थिंक यहाँ तक आपको समझ में आ गया। चलिए बढ़ते हैं और क्वेश्चन समझते हैं किस तरीके से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। देख लीजिएगा, टाइमिंग आपको पता है, तीन घंटे आपको मिल रहे हैं, तीन घंटे आपको मिलेंगे और आगे जो भी इंस्ट्रक्शन रहेगा यूनिवर्सिटी का वो आपको बता दिया जाएगा। और आई थिंक जहाँ तक मुझे लगता है आपका टाइमिंग हावर भी कम हो सकता है और आपके क्वेश्चन पैटर्न भी थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन वो डायरेक्टली डिपेंड होता है आपकी यूनिवर्सिटी पर। यूनिवर्सिटी से जो भी इंस्ट्रक्शन आएगा आपको बता दिया जाएगा, जब तक कि आपका पैटर्न यही रहेगा, ठीक है। सेवेंटी मार्क्स का आपका, आपका पेपर होगा, सेवेंटी में से आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेने हैं, फिफ्टी परसेंट यानी कि इंटरनल एक्सटर्नल दोनों मिला के फिफ्टी परसेंट, यही यूनिवर्सिटी का पैटर्न है और यही रहेगा। कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल ही। तो आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेना है, जरूरी नहीं है सेवेंटी, सेवेंटी में से थर्टी फाइव आपको लाना है। आपको इन, जो इंटरनल एग्जाम होंगे, इंटरनल बेसिस जो मार्क्स हैं अगर पूरे दिए गए तो फिर यहाँ पर आपको कम लाने होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन अपन देखते हैं। पहला क्वेश्चन जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है और लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टार बना लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, याद नहीं है तो याद रख लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट इससे रिगार्डेड क्वेश्चन आएगा।
देखिए क्वेश्चन समझिए, explain the term biomedical waste. Biomedical waste क्या है, डेफिनेशन एक्चुअली मैं आपसे पूछा है। दो लाइन तीन लाइन जैसे भी आपको डेफिनेशन आती है वो आप लिखे। एक डेफिनेशन जो आपको बताई जाती है, जो आपकी बुक्स के अंदर होती है, जो कि मैंने क्लास के अंदर आपको बताई थी, वो लिखेंगे। एक डेफिनेशन आप अपनी तरफ से लिखेंगे, यानी एटलीस्ट दो डेफिनेशन, कोई कोई भी क्वेश्चन हो एटलीस्ट दो क्वेश्चन आपको लिख, दो डेफिनेशन आपको लिखनी होंगे। ठीक है, कैसे? एक तो जो आपको बताई जाती है, जो आपके एग्जाम बुक्स वगैरह में होती हैं, जो आपको बताई जाती है, एज इट इज़ वैसे लिखने की कोशिश कीजिएगा। अगर नहीं आता है तो अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन दो डेफिनेशन आप लिखेंगे, एक तो जो आपको बताई गई है और काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने बताई होगी, काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने बताई थी, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी और अभी तक भेजे में घुसी होगी, और अभी भी आपसे पूछ ले तो आप बता सकते हैं। ठीक है, तो एक तो जो बुक्स के अंदर होती है जो आपको बताई गई है वो लिखनी है, और एक अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आपको डेफिनेशन लिखनी है। आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा और यहाँ तक आपका पूरा मार्क्स मिल जाएगा। ठीक है, सिंगल डेफिनेशन नहीं लिखेंगे, दो डेफिनेशन, एटलीस्ट दो डेफिनेशन लिखेंगे, क्योंकि यूनिवर्सिटी में आपको मार्क्स चाहिए तो जो पैटर्न मैं बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करना होगा, तभी आपको मार्क्स मिलेगा, अदरवाइज आपको मार्क्स कट कर सकते हैं, एज अ यूनिवर्सिटी पैटर्न है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं। और अपनी मनमानी नहीं करनी है, पहले तो मैं बता दूं अपनी मनमानी नहीं करनी है। क्वेश्चन में कहा है कि टर्म बायोमेडिकल वेस्ट को आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है, तो काफ़ी सारे अपना दिमाग भी लगाएंगे, अपनी बुद्धि भी लगाएंगे, एक डेफिनेशन, एक दो लाइन में इसका डेफिनेशन लिखेंगे और कंप्लीट हो जाएगा, और वो सोचेंगे कि हाँ मुझे पूरा मार्क्स मिल जाएगा। मैं कहता हूँ हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ उसको पूरा मार्क्स तो क्या आधा मार्क्स भी मुश्किल से दिया जाएगा, क्योंकि यूनिवर्सिटी पैटर्न यूनिवर्सिटी में ऐसा ही होता है। डेफिनेशन पूछा है, एटलीस्ट टर्म पूछा है, तो एटलीस्ट उसको दो डेफिनेशन क्लियर करनी होगी, तो ही अपन संभावना कर सकते हैं और मान सकते हैं कि हाँ हमें मार्क्स मिलेगा और वो भी अच्छा मार्क्स मिलेगा। ठीक है, आई थिंक समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन ऐड है, ऐड कर रखा है, list the type of waste of waste to be collected in various colour bin. देखिए यहाँ पर लिखा है आपको लिस्ट आउट करना है, लिस्ट आउट करना है, किसको लिस्ट आउट करना है, टाइप ऑफ वेस्ट, वेस्ट के अलग अलग जो टाइप है जिसको कलेक्टेड किया जाता है वेरियस कलर बिन, यानी वेरियस कलर के जो डस्टबिन होते हैं, आपने पढ़ा था, रेड कलर का पढ़ा था, ब्लू कलर का आपने पढ़ा था, उसके अलावा आपने क्या पढ़ा था, व्हाइट कलर पढ़ा था, ब्लैक कलर आपने पढ़ा था, आप सबको याद होगा, नहीं याद है तो वो क्लासेस जरूर देखें, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी बायोमेडिकल वेस्ट के रिगार्डेड। और हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। और अगर कंपेटेटिव एग्जाम्स की एम्स की तैयारी कर रहे हैं, अदर कंपेटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तब भी आपको हंड्रेड परसेंट ये टॉपिक क्लियर कर लेना है, क्योंकि यहाँ से दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन कंफर्मली पूछे जाते हैं। नोट से ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट के रिगार्डेड आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन वहाँ पर पूछे गए थे। ठीक है, आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो लिस्ट आउट आपको करना है, थोड़ा थोड़ा सा कलर कोड आप बताना है और कलर के अंदर कौन सा वेस्ट है जो कि रखा जाता है, डाला जाता है, डिस्कार्ड किया जाता है, वो आपको बताना होगा। उसके अलावा इसी में क्वेश्चन ऐड है, Advantage of biomedical waste management, biomedical waste management के क्या क्या एडवांटेज होते हैं? काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है। क्या एडवांटेज हैं, क्या फायदे हैं, क्या फायदे हैं अगर हम बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट को प्रॉपरली क्या कर रहे हैं, डिस्कार्ड कर रहे हैं, प्रॉपरली डिस्पोज कर रहे हैं, उसको प्रॉपरली मैनेजमेंट कर रहे हैं, तो उसका क्या एडवांटेज है, क्या बेनिफिट्स हैं, वो आपको बताने हैं। और आई थिंक आप सबको पता है, कॉमन क्वेश्चन है। और अगर आपने लास्टली जो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट की जो क्लासेस आपको मैंने पढ़ाई थी वो आपने पढ़ी हैं, तो नींद में भी आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, ऐसा मैं मानता हूं। और आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने वो क्लासेस कैसे ली थी। अगर अभी भी आपने वो क्लासेस ऐसे ही निकाल दी हैं तो प्लीज़ एक बार से कहूँगा उन क्लासेस को ज़रूर देखिए, आपको 100% इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल एक्यूरेट दिया जा सकता है। आप बिल्कुल एक्यूरेट आंसर दे सकते हैं। और बिल्कुल आउट ऑफ मैं आपको बता दूं, सभी क्वेश्चन जो यहाँ पर आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, यानी 40 मार्क्स का एक क्वेश्चन आपको होगा। और आई आई थिंक अगर आप कंसंट्रेशन के साथ उन क्लासेस को पढ़ेंगे तो 40 में से तो 40 पूरा 40 नहीं, तब भी आपको 12 नंबर तो जरूर मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। उम्मीद है यहाँ तक आपको पहला जो क्वेश्चन हमने डिस्कस किया है वो आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन अपन देखते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन यहाँ है, ये भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन होगा। कैसा क्वेश्चन होगा? लॉन्ग क्वेश्चन होगा, क्योंकि मैंने कहा है सिक्स क्वेश्चन आपका क्या होगा, लॉन्ग क्वेश्चन होगा, तो ये भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन है। इसके अंदर आपसे पूछा है discuss about the nosocomial infection and its preventive measures. देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है, काफी जबरदस्त क्वेश्चन है और आई थिंक आपको याद है, अगर क्लासेस पढ़ी हैं तो याद है। चलिए बढ़ते हैं, discuss about the nosocomial infection. सबसे पहले आपको डेफिनेशन देना है नोजोकोमियल इन्फेक्शन की, क्या होता है नोजोकोमियल इन्फेक्शन आपको बताना होगा, जिसको आपने सुना होगा हॉस्पिटल, हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन भी कहते हैं, आपने सुना होगा, हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन भी कहते हैं, आपने पढ़ा होगा, सुना होगा। नहीं सुना है तो पढ़िए, जानिए नोजोकोमियल इन्फेक्शन क्या है। लास्टली प्रीवियसली सेशन आपको अवेलेबल करवा रखे हैं, उनमें आप पढ़िए क्या होता है, क्या इसके रिगार्डेड हम लिख सकते हैं। तो सबसे पहला काम बनता है, अगर आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछा है, डिस्कस करने के लिए पूछा है, तो सबसे पहले जो टर्मिनोलॉजी आपके सामने है, कोई सा भी क्वेश्चन हो, पर्टिकुलर नोजोकोमियल इन्फेक्शन की नहीं करा, कोई सा भी क्वेश्चन हो, जो टर्मिनोलॉजी आपको दी है जिसके बारे में आपको डिस्कस करना है, उसके अंदर आपको डेफिनेशन लिखनी होगी। कितनी डेफिनेशन, कितनी डेफिनेशन? दो डेफिनेशन सर। एक डेफिनेशन तो जो आपने बताई है, दूसरी डेफिनेशन जो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से हम लिखेंगे, अपनी लैंग्वेज में लिखेंगे, यानी सेल्फ खुद की लैंग्वेज बनाकर आप लिखेंगे। आई थिंक क्लियरली समझ में आ रहा होगा। तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर नोजोकोमियल इन्फेक्शन का डेफिनेशन आपको क्लियर करना है।
एटलीस्ट दो डेफिनेशन यहाँ पर आपको लिखनी है। उसके अलावा प्रिवेंटिव मेजर्स आपको बताने हैं, नोजोकोमियल इन्फेक्शन के प्रिवेंटिव मेजर्स। नोजोकोमियल इन्फेक्शन यानी हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन को किस तरीके से प्रिवेंट किया जा सकता है वो आपको यहाँ पर बताने हैं। और आई थिंक आपको पता होगा यूनिवर्सल प्रिकॉशन के रिगार्डेड, आपने पढ़, आपने पढ़ा होगा यूनिवर्सल प्रिकॉशन, जिसके अंदर आपने पढ़ा होगा कि हमें मास्क लेना है, ग्लव्स पहनने हैं, गोगल्स पहनने हैं, सारे प्रिवेंटिव मेजर्स जो आते हैं, गाउन्स वगैरह, केप वगैरह, सर्जिकल केप, सर्जिकल शूज, वो सारे कुछ आपको देखने हैं। और specially hand washing, specially hand washing आपको देखना है। तो ये सारे जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं वो आपको याद होगा, नहीं याद है तो बहुत ही जल्दी इसके इस क्वेश्चन के रिगार्डेड सेपरेट सेशन आपको अवेलेबल करवाया जाएगा, डोंट वरी। नोजोकोमियल इन्फेक्शन के रिगार्डेड ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी आपको अवेलेबल करवाया जाएगा, डोंट वरी। लेकिन पॉजिटिव बने रहे और कंटिन्यूसली सेशन ले और कंटिन्यूसली पढ़ने की कोशिश कीजिएगा, काफ़ी अच्छी तरीके से आपको इन क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी क्वेश्चन के अंदर ऐड है explain the role and responsibility of infection control committee. देखिए इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी आईसीसी, इसके बारे में काफ़ी अच्छी तरीके से हमने पढ़ा था। इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी क्या होती हैं, इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी कहाँ पर होती हैं, कहाँ पर इस्टेब्लिश की जाती हैं या कहाँ पर इंट्रोड्यूस होती हैं, किस लेवल पर ये होती हैं और इसके मेंबर्स कौन-कौन होते हैं, इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी के मेंबर कौन-कौन होते हैं और इसकी आखिर रोल एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, वो हमने काफ़ी अच्छी तरीके से डिस्कस किया है। नहीं देखा है तो सेशन आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, वहाँ से उसको ज़रूर देखें, ठीक है। आई थिंक यहाँ तक सेकंड क्वेश्चन आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा और काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा। और इन क्वेश्चन को आप ज़रूर सोल्व करेंगे, ज़रूर प्रैक्टिस करेंगे। अगर नहीं आते क्वेश्चन तो आपको प्लेलिस्ट के अंदर इनका वीडियोज़ अवेलेबल हो, सेशन अवेलेबल है, वहाँ से उनको देखिए, वहाँ से उनको समझिए और कोशिश कीजिएगा इनको सोल्व करने की, ठीक है। आई थिंक क्लियरली समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। थर्ड क्वेश्चन एक बार फिर से लॉन्ग क्वेश्चन है। सिक्स क्वेश्चन में से थर्ड क्वेश्चन भी कैसा है, लॉन्ग क्वेश्चन है। लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर कैसे देना है आपको मैं कंटिन्यूअसली बता रहा हूं, तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी बताइएगा कि जीवन एजुकेशन की मेंबरशिप में आपको किस तरह का कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। और मैं आप सबसे कहना चाहूँगा, आप सब कमेंट कीजिएगा और वैसे भी आपको मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लिया है, तो व्हाट्सएप पर आप मुझे टाइमिंग बताइएगा कि किस टाइमिंग में हम एक live Q and A session करें, ठीक है। Q and A question and answer session अपन करेंगे, डेली अप टू डेट करेंगे। तो आप पहले मुझे टाइमिंग बताएंगे कि किस टाइमिंग में आप सब लोग फ्री रहते हैं, उस टाइमिंग में हम Q and A session start करेंगे और डेली क्यू एंड ए सेशन अपन उसके अंदर करेंगे। आपका जो भी डाउट है सब क्लियर करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। लेकिन बने रहें और अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताइएगा कि किस तरीके से कंटेंट आपको यहाँ पर अवेलेबल हो रहा है। चलिए बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, डेफिनेशन वाइटल स्टैटिक्स। देखिए यहाँ पर आपको डिफाइन करना है वाइटल स्टैटिक्स। थर्ड क्वेश्चन है और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है आपसे डिफाइन वाइटल स्टैटिक्स। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वाइटल स्टैटिक्स। याद रखें काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है वाइटल स्टैटिक्स। क्या होता है वाइटल स्टैटिक्स? वाइटल स्टैटिक्स के रिगार्डेड डेफिनेशन लिखनी है। जहां पर डेफिनेशन आ जाती है, कितनी डेफिनेशन सर? दो डेफिनेशन। एक तो आप बताएंगे उसके हिसाब से, एक हम बताएंगे हमारे हिसाब से। तो दो डेफिनेशन आप लिखेंगे, काफी अच्छा मार्क्स आपको मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी क्वेश्चन के अंदर ऐड किया हुआ है describe, describe analysis of data, describe analysis of data and explain the type of analysis. देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है आपको एनालिसिस के रिगार्ड से जो डाटा होते हैं वो क्या होते हैं। Describe analysis of data, analysis of data को आपको डिस्क्राइब करना है कि ये क्या होता है and explain the type of analysis, और एनालिसिस के टाइप को आपको बताना है कि एनालिसिस के टाइप कौन-कौन से होते हैं, उनको आपको बताना है। उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। इसके रिगार्डेड क्वेश्चन आपको जल्द ही मिलने वाला है, इसके रिगार्डेड सेशन आपको जल्द ही मिलने वाला है वाइटल स्टैटिस्टिक्स के रिगार्डेड। तो वाइटल स्टैटिस्टिक्स के रिगार्डेड बहुत ही जल्दी मैं आपको सेशन अवेलेबल करवा दूंगा, जिसके अंदर पूरा वाइटल स्टैटिस्टिक्स आ जाएगा आपका। वाइटल स्टैटिस्टिक्स के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट है सारे अवेलेबल करवाई जाएंगे। एनालिसिस ऑफ डाटा क्या होता है, डाटा का एनालिसिस क्या होता है, किस रिगार्ड, किसके रिगार्डेड होता है और किस किस टाइप से ये एनालिसिस होता है। जल्द ही आपको सेशन मिल जाएगा, तो डोंट पैनिक, पॉजिटिव बने रहे और आप G1 Education पर विश्वास कीजिएगा, सारे कंटेंट आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। डोंट वरी, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करवाना G1 Education के ऊपर आप हो जाइए, बिल्कुल आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करवाया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आई थिंक यहाँ तक समझ में आया होगा। फोर्थ क्वेश्चन, और again fourth question is long question. Fourth question एक बार फिर से लॉन्ग क्वेश्चन है, क्योंकि छह क्वेश्चन में से अभी चार क्वेश्चन अपन पहुंचे हैं। छह क्वेश्चन सारे क्या होंगे, लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चन होंगे दो। चलिए बढ़ते हैं, यहाँ पर आपसे पूछा है define water borne disease. Question काफी अच्छा है, वाटर बोर्न डिजीज को डिफाइन आपको करना है। कौन सी डिजीज कंडीशन को वाटर बोर्न डिजीज कहेंगे। देखिए डेफिनेशन आपको क्वेश्चन के अंदर ही क्लियर हो रही है। वाटर बोर्न डिजीज ऐसी डिजीज जो कि वाटर के थ्रू बोर्न होती है, वाटर के थ्रू इन्फेक्ट होती है, वाटर के थ्रू होती है। डेफिनेशन आपको क्लियर है, डेफिनेशन आपको क्लियर है क्वेश्चन के अंदर ही। तो डेफिनेशन आपसे पूछिए, कितनी डेफिनेशन सर? दो डेफिनेशन, एक आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, एक हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से। नंबर पूरा मिलेगा सर? हाँ बिल्कुल जरूर पूरा मिलेगा आपको नंबर, अगर इसी तरीके से आप बढ़ते रहे तो। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ मैं आपसे कहता हूं, अगर इस तरीके से आप लिखे तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको पूरा मार्क्स मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी में क्वेश्चन एट है, describe the hazardous and non hazardous waste. देखिए यहां पर लिखा हुआ है कि हजार्डियस और नॉन हजार्डियस वेस्ट को आपको डिस्क्राइब करना है। यहाँ पर आपको इनमें डिफरेंस भी लिख सक, सक लिख, डिफरेंट भी लिख सकते हैं। डिफरेंस आता है हजार्डियस और नॉन हजार्डियस, मैंने आपको बताया था काफ़ी अच्छी तरीके से। बायोमेडिकल वेस्ट के रिगार्डेड ये क्वेश्चन आपने आपको मैंने बताया था कि कौन से हजार्डियस बायो सॉरी कौन से वेस्ट हैं जो कि हजार्डियस वेस्ट होते हैं, कौन से हजार्ड कौन से वेस्ट है जो कि नॉन हजार्डियस वेस्ट होते हैं। आई थिंक आपको याद होगा, नहीं याद है तो जरूर सेशन देखिए, आपको कंप्लीटली याद होगा, समझ में आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप बायो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट आता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट आता है, वो भी इंक्लूड कर सकते हैं। आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो जरूर सेशन देखिए, आपको सेशन अवेलेबल है। चलिए बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, और अगेन लॉन्ग क्वेश्चन है। एक बार फिर से लॉन्ग क्वेश्चन आपके सामने है और लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा है डिफाइन सेफ वाटर। काफी अच्छा क्वेश्चन है। सेफ वाटर क्या होता है आपको आपको बताना है, डेफिनेशन देने है। डेफिनेशन कितनी देनी है सर? दो डेफिनेशन देनी है, एक आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, एक हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से। नंबर पूरा मिलेगा, बिल्कुल पूरा मिलेगा। तो डेफिनेशन देनी है आपको सेफ वाटर क्या होता है। सेफ वाटर जिसके अंदर क्या होगी, प्योरिटी होगी। प्योरिटी मीन्स उसके अंदर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होंगे, कोई भी इम्प्योरिटी उसके अंदर नहीं होगी। डेफिनेशन आपको क्लियरली समझ में आ जाएगी। एक बार फिर से कोशिश कीजिएगा क्वेश्चन को समझने की और फिर क्वेश्चन और फिर कोशिश कीजिएगा सेशन को अटेम्प्ट करने की। बहुत ही जल्दी इसके रिगार्डेड भी आपको सेशन अवेलेबल मिलेगा, डोंट वरी। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी क्वेश्चन के अंदर। आगे क्वेश्चन ऐड है, explain the method of purification water of water at household level. देखिए एक हाउस होल्ड लेवल पर प्योरिफिकेशन, वाटर का प्योरिफिकेशन अलग अलग लेवल पर होता है। उसके अंदर बेसिकली जो आपसे क्वेश्चन किया जाता है वो हाउस होल्ड लेवल पर किया जा रहा है। हाउस होल्ड लेवल पर यानी आप घर पर किस तरीके से वाटर को प्योरीफाई करते हैं। आप कहेंगे सर हम बॉइलिंग करके करते हैं, हाँ तो बॉइलिंग करके भी कर सकते हैं, ऐसा कोई नई बात थोड़ी है। तो यहाँ पर house hold methods, house hold level पर एक वाटर का प्यूरिफिकेशन किस तरीके से करते हैं, क्या-क्या मेथड्स यूज करते हैं, वो सारे कुछ यहाँ पर एक्सप्लेन करने हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा, काफ़ी अच्छी तरीके से इसको एक्सप्लेन कीजिएगा क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन है। अब देख लीजिएगा, आपके माइंड में डाउट ये आता होगा सर हमें पेज कितना कवर करना है। देखिए मैं पेज आपको बताता हूँ। अगर आपसे दो नंबर में क्वेश्चन किया गया है तो अप्रोक्सीमेटली आधा पेज तो कंप्लीट आपका जाएगा, हाफ पेज आपका कंप्लीट जाएगा। अगर फोर क्वेश्चन का आंसर है तो at least one and half question, one and one and half page आप कवर करने की कोशिश कीजिएगा अगर मार्क्स अच्छे चाहिए तो। अगर आपको 14 मार्क्स में क्वेश्चन है, अब उसके अंदर क्वेश्चन को डिवाइड किया है दो पार्ट के अंदर, दो पार्ट के अंदर यानी कि डेफिनेशन यहाँ पर पूछी है तो एंड हाफ़ पार्ट यहाँ पर चला जाएगा, पेज का हाफ पेज यहाँ पर चला जाएगा। रिमेनिंग पोर्शन यहाँ से इसके अंदर से एटलीस्ट दो से तीन पेज आपको कवर करने होंगे। कितने पेज? दो से तीन पेज आपको कवर करने होंगे, मार्क्स अच्छे मिलेंगे, गारंटी के साथ बोलता हूँ मार्क्स अच्छे मिलेंगे। अगर इससे ज़्यादा पेज आप कवर करते हैं तो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि यूनिवर्सिटी में पेज लेवल भी आपका देखा जाता है, लैंग्वेज भी आपकी देखी जाती है, कहाँ पर कैसे किस तरीके से लिखा हुआ है। आगे धीरे धीरे बताता जाऊंगा, धीरे धीरे आपको समझ में आता जाएगा किस तरीके से यूनिवर्सिटी पेपर आपको सोल्व करना है। Don't worry, don't panic, be positive और कंटिन्यू बने रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, that is six number question. और six number question again long question. Six number question एक बार फिर से लॉन्ग क्वेश्चन है और यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा है what are the services provided at PHC under the maternal and child health care including family welfare, sorry family planning. देखिए यहाँ पर एक सिंपल सा और शॉर्ट क्वेश्चन में लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछ लिया। शॉर्ट सा क्वेश्चन है लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछ लिया। देखिए यहाँ पर आपसे पूछा है पीएचसी के रिगार्डेड, तो ऐसा नहीं है यहाँ पर आप डायरेक्टली, यहाँ पर क्या है केवल सर्विसेज आपसे पूछी है maternal and child health care including family planning, इसके अंडर पीएचसी का क्या क्या काम होता है, पीएचसी क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, ये आपको क्वेश्चन के अंदर पूछा है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा है। अब यहाँ पर केवल आपसे सर्विसेज पूछी है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप डायरेक्ट सर्विसेज लिखिए और फ्री हो गए, मार्क्स नहीं मिलेगा। मैं पहले ही बता दूं आपको, अगर आपने सोचा कि हाँ क्वेश्चन में इतना पूछ, इतना ही पूछा है तो ज़्यादा ओवर स्मार्ट होने की ज़रूरत नहीं है। अगर सर्विसेज लिखकर आए तो हंड्रेड परसेंट मैं आपसे कहता हूं आपको पूरा मार्क्स नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन कैसे दिया है याद है क्या, एक ही क्वेश्चन पूछा है आपको और फोर्टी मार्क्स का है। कितना? फोर्टीन मार्क्स का है, चौदह नंबर का एक ही क्वेश्चन है। आप सोच लीजिएगा चौदह नंबर का एक ही क्वेश्चन पूछा है तो कुछ तो लिखना पड़ेगा, कुछ तो लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे? सबसे पहले सर यहाँ पर पीएचसी के रिगार्डेड हमें इंट्रोडक्शन देना होगा। सबसे पहले हमें पीएचसी के रिगार्डेड इंट्रोडक्शन देना होगा, उसका डेफिनेशन अगर आप देना चाहे तो वो भी यहाँ पर दे सकते हैं, इंट्रोडक्शन आपको देना होगा। उसके अलावा उसके अलावा उसके अलावा आप यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं इसके इंट्रोडक्शन के कि पीएचसी का जो पॉपुलेशन है वो आप बता सकते हैं। पीएचसी की पॉपुलेशन की कहाँ पर पॉपुलेशन क्राइटेरिया इसका है, किस लेवल पर पीएचसी को इंट्रोड्यूस कराया जाता है, कितनी कितनी पॉपुलेशन यहाँ पर होती है, एक प्लेन एरिया में कितनी पॉपुलेशन होती है, एक हिली एरिया के अंदर कितनी पॉपुलेशन होती है एक पीएचसी के अंदर, ये आप यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप स्टाफिंग पैटर्न भी बता सकते हैं, स्टाफिंग पैटर्न भी बता सकते हैं। देन आफ्टर आप सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, देन आफ्टर सारी सर्विसेज आपको हेडिंग सब हेडिंग में लिखनी होगी। ऐसा नहीं है पॉइंट वाइज आपने डायरेक्टली पेज भर दिया, नहीं, हेडिंग सब हेडिंग में कोशिश कीजिएगा हेडिंग सब हेडिंग में आप लिखेंगे, यानी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि मान के चलिए matter antenatal postnatal services provide करें तो एंटीनेटल सर्विसेज करके उसके अंदर जो भी सर्विसेज आएगी, इम्यूनाइजेशन हो गया, न्यूट्रिशन एजुकेशन हो गया, वो सारा हेडिंग और सब हेडिंग में आपको लिखने की कोशिश करना है। और अगर पॉइंट वाइज आप लिखते हैं तो हालांकि वहां पर भी आपको ऐसा नहीं दिक्कत आएगी कि नंबर आपको पूरा नहीं मिलेगा, लेकिन वहां पर इफेक्टिव कम रहेगा, वहां पर नंबर आपको थोड़ा कम मिलेगा कंपेयर टू आप सब हेडिंग और हेडिंग के अंदर अगर लिखेंगे। अगर हेडिंग और सब हेडिंग आप यूज़ करते हुए लिखेंगे तो आई थिंक काफ़ी अच्छी तरीके से आपको मार्क्स मिलेगा। और कोशिश कीजिएगा इसी तरीके से आपको लिखना है। सबसे पहले क्या करना है, आपको इंट्रोडक्शन देना है। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है, देन आपको उसका स्टाफिंग पैटर्न बता सकते हैं, देन आफ्टर आप पॉपुलेशन क्राइटेरिया बता सकते हैं, देन आफ्टर आप सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। सर क्या करेंगे, सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे और सर्विसेज के रिगार्डेड क्या करेंगे, हेडिंग और सब हेडिंग आप लगाएंगे। क्या करेंगे, हेडिंग, हेडिंग और सब हेडिंग आप बताएंगे, हेडिंग और सब हेडिंग के तरीके से आप बताएंगे और उनके अंदर थोड़ा थोड़ा सा आप लिखेंगे तो 100% 40 में से अप्रोक्सीमेटली 30 से 40 मार्क्स आपको मिलेगा। 100% मैं कहता हूँ 30 मार्क्स तो आपको 100% मिलेगा अगर इस तरीके से आपने लिखा तो। बाकी आपके ऊपर है आप किस तरीके से लिखते हैं, आपको कितना मार्क्स चाहिए वो आपके ऊपर है। आपको चाहिए कि नहीं मुझे तो 5 मार्क्स मिल जाएगा, इसके अंदर 5 मार्क्स मिल जाएगा, काफ़ी है, तो फिर उसी तरीके से लिख लीजिएगा। लेकिन अगर मेरी तरीके से मैं जो बता रहा हूँ उस तरीके से आप लिखें तो बिल्कुल जो बताया एक्यूरेट वही मार्क्स आपको मिलेगा, चाहे आप किस तरीके से भी लैंग्वेज यूज़ करें। अपनी लैंग्वेज में लिखे, आपको बताई हुई लैंग्वेज में लिखे, या फिर आपके पास जो भी बुक आपने प्रीफर कर रखी है उससे लिखे, कैसे भी लिखे, लेकिन इस तरीके से आपको लिखना होगा। यही परफॉर्म आपको काम में लेना होगा तो अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे। उम्मीद है समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। लेकिन वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, और पहली बार विजिट कर रहे हैं और शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स तक ताकि सभी तक ये पहुंचे। चलिए बढ़ते हैं और सभी कैंडिडेट्स को, अपने सभी फ्रेंड्स को भी बताइएगा कि किस तरीके से आपको सेशन अवेलेबल करवाए जा रहे हैं जीवन एजुकेशन के इस मेंबरशिप पोर्शन पर, और उनको भी बताइएगा, उनको भी ज्वाइन करने के लिए कहिएगा कि किस तरीके से आपको मिल रहा है। और कोशिश करूंगा, मैंने आपको बताया है कि आप सभी मेंबर्स एक बार आपस में डिस्कशन कर ले। ग्रुप मेंबर मैंने आपको बना दिया है, ग्रुप के अंदर आपको मैंने ऐड कर लिया है, आपस में ग्रुप में डिस्कशन कर लिए कि किस टाइमिंग में आप लोग फ्री रहते हैं, उसी टाइमिंग में आपको एक क्यू एन ए सेशन जरूर मिलेगा और लाइव में मिलेगा। Q N A session live में आपको डिस्कशन मिलेगा, लाइव डेली लाइव डिस्कशन आपको मिलेगा। आप खुद से पूछेगा, अपने फ्रेंड से पूछेगा, अपने साथी से पूछेगा, जो भी आपके साथ मेंबरशिप में है वो सबसे पूछेगा कि किस किस तरीके से हम फ्री हैं। सभी जिस टाइमिंग में फ्री रहेंगे उस टाइमिंग में हम क्यू एन ए सेशन रखेंगे, लाइव रखेंगे। उसके अंदर आपका सो भी, जो भी डाउट होगा क्लियर किया जाएगा daily up to date session के साथ। चलिए बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर 7, और ये शॉर्ट नोट बेसिस क्वेश्चन है। शॉर्ट नोट बेसिस ये क्वेश्चन है और इसके अंदर आपसे पूछा है discuss briefly any 4 question. देखिए ये ब्रैकेट में मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, जरूरी नहीं है।
जरूरी नहीं है कि यहाँ पर एनी फोर एनी थ्री लिखा हुआ मिले, अगर नहीं मिला है एटलीस्ट जितने क्वेश्चन आपको दिए हैं सारे करने हैं, और अगर मिला है तो जितने आपको मिला है उतने ही आपको करने हैं। कोशिश कीजिएगा जो पैटर्न बता रहा हूँ वही करे, अदरवाइज आपको नुकसान हो सकता है। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, rule and responsibility of a mid level health care provider M L H P. M L H P that that is अपन कह सकते हैं कि सी एच ओ की रूल एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी आपसे पूछी है। अब आपको खुद की रूल एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी तो एटलीस्ट याद होगी, काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने समझाया है, काफ़ी अच्छी तरीके से आपने देखा होगा सी सी एस कंप्लीटेड कैंडिडेट की जो लिस्ट आई थी, पोस्टिंग लिस्ट, उसके अंदर भी इनके रूल एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज लिखी हुई थी। तो इनको तो एटलीस्ट आपको आना चाहिए, तो इनको तो आप जरूर लिखे और अच्छी तरीके से लिखे, काफ़ी अच्छा मार्क्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, list the clinical manifestation of hepatitis A. Hepatitis A के क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन यहाँ पर लिखने हैं। Hepatitis directly related to liver, liver के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसके रिगार्डेड क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स होंगे वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एपिडेमोलॉजी। ये एपिडेमोलॉजी एक ब्रांच है, साइंस का एक ब्रांच है, मेडिकल साइंस का एक ब्रांच है, और काफ़ी अच्छे तरीके से हमने इसको पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो जरूर देखिए, सेशन जरूर मैंने आपको अवेलेबल करवा रखा है, जरूर उसको देखें, काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। उसके अलावा level of prevention of a disease, disease के लेवल ऑफ प्रिवेंशन काफ़ी अच्छी तरीके से मोस्ट ऑफ दी आपको जहां पर भी देखने को मिलेंगे तीन ही लेवल मिलेंगे, तीन ही लेवल बुक्स के अंदर मोस्टली तीन ही लेवल बताए जाते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर पांच लेवल आपको बताए हैं। कौन कौन से लेवल बताइए, जरूर सेशन आप ले, काफ़ी अच्छी तरीके से आपको इसको लिखना है। डायरेक्टली लेवल ऑफ प्रिवेंशन नहीं बताना है, लेवल ऑफ प्रिवेंशन के रिगार्डेड इंट्रोडक्शन देना है, देन आफ्टर आप लेवल ऑफ प्रिवेंशन का एनालिस्ट करेंगे, देन आफ्टर उनका थोड़ा थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन आप देंगे। आई थिंक कंप्लीटली आपको समझ में आएगा। उसके अलावा कोहर्ट स्टडी, एपिडेमोलॉजी के अंदर इंपॉर्टेंट स्टडी है कोहर्ट स्टडी। कोहर्ट स्टडी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर आप अटेम्प्ट करें, जरूर इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, और इस क्वेश्चन के रिगार्डेड जल्द ही आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे क्वेश्चन, डोंट वरी। एपिडेमोलॉजी के रिगार्डेड कुछ स्टडीज़ है जो कि रिमेनिंग बची हुई है, उनको भी बहुत ही जल्दी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी, इसलिए डोंट पैनिक और कंटिन्यूस बने रहे जीवन एजुकेशन के साथ और इसी तरीके से सेशन लेते रहे। चलिए बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है eight number question, that is short note based question. Short note based question यहाँ पर आपसे क्वेश्चन किया गया है, पहला क्वेश्चन किया गया है यहाँ पर आपसे, जस्ट अ मिनट, पहला क्वेश्चन आपसे किया गया है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, यूजेस ऑफ डाटा। जो डाटा हम कलेक्ट करते हैं, डाटा क्या है, डाटा एक तरीके से अपन कह सकते हैं इंफॉर्मेशन। डाटा एक तरीके से अपन क्या सकते हैं, क्या कह सकते हैं, इंफॉर्मेशन। जो इंफॉर्मेशन है उसकी क्या क्या यूजेस है, क्या क्या डाटा का यूजेस है, यूजेस बताने हैं, एटलीस्ट करनी है। तो यहाँ पर डायरेक्टली यूजेस आपको नहीं बताना है, फिर से गलती नहीं करना है। मैं कह रहा हूँ शॉर्ट नोट वो क्वेश्चन पूछे या कहीं भी क्वेश्चन पूछे, अगर बीच में से क्वेश्चन पूछा है तो सबसे पहले आपको स्टार्टिंग आंसर करना है स्टार्टिंग से, यानी डाटा का यूजेज आपसे पूछा है तो डाटा क्या होते हैं इसके रिगार्डेड आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना है, देन आफ्टर आप यूजेज लिखेंगे। अगर, अगर आपको अच्छे मार्क्स चाहिए तो, बाकी आपको मार्क्स नहीं चाहिए तो बिल्कुल जो पूछा है उतना दे दीजिएगा, आपको आंसर उतना ही मिलेगा, आपको मार्क्स भी उतना ही मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं। सर्वाइलेंस क्या होता है, इसका डेफिनेशन और इसके रिगार्डेड कुछ पॉइंट्स आपको मेंशन करने हैं। उसके अलावा पेंडेमिक आपको लिखना होगा, एंडेमिक, पेंडेमिक, एपिडेमिक सारा कुछ अपन पढ़ने वाले हैं बहुत ही जल्दी, डोंट वरी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोर्सेस ऑफ एयर पोल्यूशन। काफी अच्छी तरीके से आपको याद हो यार, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। एयर पोल्यूशन के रिगार्डेड क्वेश्चन अगर आता है, अगर पोल्यूशन के रिगार्डेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आंख बंद करके भी लिख सकते हैं। इतने तो आप एबल हैं, इतने तो आपको मैं एबल मानता हूं, क्योंकि as a community health officer आप बनने वाले हैं और बन चुके हैं, एटलीस्ट बन चुके हैं, केवल फाइनली पोस्टिंग आपको मिलने वाली है और उम्मीद है सभी को पोस्टिंग मिलेगी। ऐसा नहीं होगा किसी को बैक करके रख दिया जाएगा, नहीं होगा, सबको पोस्टिंग मिलेगी, डोंट वरी। लेकिन पॉजिटिविटी के साथ अपना बेस्ट देने की कोशिश करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड थ्योरी। काफी अच्छी तरीके से हमने डिस्कस किया है थ्योरी के अंदर, कोजेशन ऑफ डिजीज के अंदर हमने अलग अलग थ्योरीज हमने पढ़ी थी, जर्म थ्योरी भी पढ़ी थी, एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड थ्योरी भी पढ़ी थी। और एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड थ्योरी के अंदर क्या क्या आते हैं आप सबने पढ़ा होगा। इस तरीके से ट्रायंगल हमने पढ़ा था, एजेंट, होस्ट और एनवायरनमेंट हमने अच्छी तरीके से पढ़ा था, काफ़ी अच्छी तरीके से आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो एक बार सेशन फिर से देखें और उसके बाद इन क्वेश्चन पेपर को सोल्व करें और कोशिश करें जो पेपर आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं उनकी प्रैक्टिस करें, जो पेपर आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं उनको प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। उम्मीद है सेशन आपको अच्छा लगा होगा। उम्मीद है सेशन के अंदर जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं वो आपको आते हैं, नहीं आते हैं तो उनकी प्रैक्टिस करें। अभी काफ़ी टाइम है और कंटिन्यूसली इसी, इसी तरीके से आपको पेपर में लाता रहूँगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताता रहूँगा। लेकिन अगर आप अपना बेस्ट चाहते हैं, अपना question paper solve, university paper आपको बेस्ट देना है और फर्स्ट अटेम्प्ट में अच्छे मार्क्स से क्लियर होना है तो इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें, एक बार ज़रूर सोल्व करें। बाकी मुझे पीडीएफ में भेजे या ना, ना भेजे वो आपके ऊपर है, लेकिन प्रैक्टिस ज़रूर करें। अपना अलग से एक नोटबुक बना लीजिएगा जिसके अंदर इन सभी पेपर को सोल्व करें, ताकि आप एक पेपर देने जाए, जब आप यूनिवर्सिटी पेपर देने जाए तो वहाँ पर इनको देखे जाए, क्योंकि एज इट इज क्वेश्चन आपको वहाँ पर मिल सकते हैं और आई थिंक मिलेंगे हंड्रेड परसेंट श्योर, एक क्वेश्चन वहाँ पर आपको मिलेंगे। तो उम्मीद है सेशन काफ़ी अच्छा तरह अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और काफ़ी मज़ा आया होगा सेशन को पढ़ने में। तो बढ़ते हैं और आज के सेशन को यहीं पर फिनिश करेंगे। नेक्स्ट सेशन के अंदर अपन डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक। लेकिन आप सबसे कहा था मैंने कि आप सब आपस में डिस्कस कर लीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में आप मैंने आपको मैंने ऐड कर लिया है, आपस में डिस्कस कर लीजिएगा, टाइमिंग सेट कर लीजिएगा।
एक एटलीस्ट ये मान के चले आधे घंटे का अपन लाइव क्यू एन ए सेशन लेंगे, जिसके अंदर हम जो भी आपका डाउट होगा उसको क्लियर करेंगे, किस तरीके से क्या डाउट आपके माइंड में है तो आपस में डिस्कस कर लेगा। जिस टाइमिंग में आप सब लोग फ्री रहे वो टाइमिंग मुझे बता दीजिएगा, उस टाइमिंग में मैं सेट करके, उस टाइमिंग को मैं सेट करके डेली आपको एक Q and A session provide करूंगा, जिसके अंदर लाइव रहूंगा मैं, और उसके अंदर आपका जो भी क्वेश्चन का डाउट होगा, जो भी आपको डाउट होगा, किस तरीके से क्या डाउट रहेगा वो आप जानते हैं, वो सारे डाउट आपको क्लियर करवा दिए जाएंगे। डोंट वरी, लेकिन पॉजिटिव बने रहे और कंटिन्यूसली अपने प्रैक्टिस को करते रहे। जीवन एजुकेशन आपके साथ है, डोंट वरी। चलिए बढ़ते हैं, आज के सेशन को फिनिश करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर को, चैनल इसको वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लीजिए, कर लीजिएगा, और अपने फ्रेंड्स को भी मोटिवेट कीजिएगा कि आपको नेगेटिव नहीं होना है। जीवन एजुकेशन के साथ आप एक बार जुड़ कर देखिए, आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं, आज के सेशन को मैं फिनिश करने जा रहा हूँ। मिलेंगे अपन नेक्स्ट सेशन के अंदर एक नए टॉपिक को लेकर, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। चलिए, thank you very much for joining.